Hello everyone, welcome back to my channel. मेरे सारे दोस्त कैसे हो सब लोग? एकदम बढ़िया ना? आशा करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। फ्रेंड्स, आज डेट है 6 अगस्त और डे है थर्सडे। आज सुबह सुबह तो मैं एक बहुत ही स्पेशल और हेल्दी सब्जी बनाने वाली हूँ, जिसे सब्जी कम दाल कह सकते हैं। तो मैं अपना breakfast, healthy breakfast, healthy lunch और बहुत ही अच्छा इवनिंग स्नैक्स की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। और साथ में मैं बताऊंगी कि स्वीट कॉर्न किस तरीके से स्टोर करते हैं, क्योंकि बहुत दिनों से लगातार जब भी मैं स्वीट कॉर्न यूज़ करती हूँ तो मेरे व्यूवर्स की रिक्वेस्ट होती है कि स्वीट कॉर्न स्टोर करने का ट्रिक बताएं। तो बहुत आसान सा तरीका होता है, आप घर पर ही ये जो स्वीट कॉर्न आते हैं मार्केट में, इन्हें ले करके और इनके दाने निकाल करके फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। आइए देखते हैं हमारा आज का ब्लॉग।
इस समय सुबह जैसे देख रहे हैं आप 7:22 है टाइम, और वही साढ़े सात के बाद ही शुरू हो जाता है किचन में काम करना मेरा। और ये जो रंगोली बनी हुई है, कल मैंने बनाई थी ना बुधवार की रंगोली, तो वो दिखाया था आपके साथ, वो हॉल में बनी हुई है। तो इस तरीके से कभी अगर हॉल में मैंने कभी बनाया इस पत्थर में ना, तो वो एक दो दिन ऐसे बनी रहती है। कोई छोटे बच्चे हैं नहीं कि उसको मिटाते भी नहीं हैं। फ्रिज से निकाल के रखी है हमने तरोई, और ये कल आई थी घर में तरोई, एकदम फ्रेश है और स्वीट कॉर्न रखे हैं। हमने आधा कटोरी मूंग की दाल पानी में भिगो के रखी है, क्योंकि आज जो बनाने वाली हूँ मैं Turai के साथ मूंग की दाल की सब्ज़ी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत हेल्दी होती है। चार छः लहसुन की कलियाँ, एक टुकड़े अदरक को छोटा-छोटा टुकड़ा किया है और एक चम्मच जीरा डाला है। तो यहाँ पर मैं अदरक, लहसुन और जीरे का पेस्ट बना रही हूँ। इस तरीके से खलबत्ते से इसको कूट लिया तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तरोई एकदम फ्रेश है, एकदम ताज़ी। लास्ट टाइम मैंने छिलका उतारा था तो मुझे व्यूवर्स ने एडवाइस किया कि छिलका नहीं उतारना चाहिए, नाइफ से इस तरीके से आप घिस दो, क्योंकि इसका जो छिलका होता है वो बहुत हेल्दी होता है। बहुत से लोग उस छिलके की चटनी भी बनाते हैं। तो चूँकि अब इतनी सी Turai है, इतने से में क्या चटनी बनाना और क्या सब्जी बनाना, तो इस तरीके से नाइफ से अगर आप घिस देते हैं तो ये देखिए छिलका बिल्कुल लेयर पतली सी निकलती है, जिससे कि आप समझ सकते हैं कि धूल ही समझ लो कि हो सकती है जो ऊपर की परत है, और बाकी पूरा साफ है। Turai हमने कल धुल के ही रखी थी साफ़ करके, और अभी इस तरीके से ऊपर और नीचे का हिस्सा निकाल करके गोल गोल पीसेस पूरी तरोई का नाइफ से छिलका निकालने के बाद एक बार पानी से धुल लिया है, साफ़ कर लिया है, और उसके बाद तरोई को इस तरीके से गोल गोल कट किया है। और मूंग की दाल को पहले से पानी से धो के रखेंगे और अब कुकर में घी डालेंगे। ये जो दाल या सब्जी बनती है ये घी में बहुत अच्छी बनती है, तो करीब चार चम्मच जितना देसी घी डालेंगे।
घी जैसे ही गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर एक चम्मच अदरक, लहसुन और जीरे का पेस्ट डाला है, उसे भून लिया है और फिर एक बारीक कटी हुई प्याज डाली है। प्याज डाल करके भी भून लेंगे, उसे हल्का गुलाबी कर लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हमने डाला है लाल मिर्ची पाउडर। तीनों ड्राई मसाले डालने के बाद एक बार हल्का सा इसे मिक्स करेंगे। पैन भी गरम है और घी गरम है, तुरंत फ्राई हो जाते हैं ड्राई मसाले। यहाँ पर दो टमाटर हैं और दो हरी मिर्ची, इनका हमने पेस्ट बनाया हुआ था और ये पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालने से पूरा अच्छा सा ये देखिए भुन जाता है, सारा टमाटर गल जाता है, पिसा हुआ रहता है और हरी मिर्ची का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब हमने डाली है हींग, हमने लास्ट में हींग डाली है, अब इसकी खुशबू दाल में बहुत अच्छी आएगी। सारे मसाले भुनने के बाद हमने लास्ट में हींग डाली है। और ये मूंग की दाल है धुली हुई, बिना छिलके वाली, और ये पहले से पानी में भिगो करके धो के साफ़ करके रखी हुई थी। और ये हमने डाल दिए हैं Turai. Turai आप लंबी, छोटी, पतली कैसे भी काट सकते हैं, जैसे लंबा लंबा, पतला पतला, छोटा छोटा, या फिर गोल गोल काटें। ये बहुत ही जल्दी बनती है। ये खासकर रिक्वेस्ट है, खासकर रेसिपी है कि जैसे फटाफट से बनाना है टिफ़िन, लंच बॉक्स के लिए बहुत क्विक रेसिपी है। एक सीटी बजने के पहले भी आप इसे बंद कर देंगे तब भी एकदम दाल अच्छे से गल जाती है। मूंग की दाल बहुत जल्दी पकती है और इसे कुछ मिनट भून लिया है तो सारे मसाले की कोटिंग हो जाती है Turai में और दाल में। आप इसका कलर देखो, आमतौर पर Turai बिल्कुल सिंपल सी बनती है, बिल्कुल हल्के मसाले, घी छौंका, लेकिन इसमें थोड़ा मसाले का टेस्ट आएगा। नमक डाला है हमने स्वाद के अनुसार, नमक डाल करके भी मिक्स कर लेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डाला है हमने। अगर आप पतली बनाना चाहते हैं दाल की तरीके तो आप पानी ज़्यादा डाल सकते हैं। ये मीडियम थिक रहेगी, जैसे ना दाल ना और इसको यहीं पर तुरंत तो सीटी बज जाने वाली है, तो जैसे ही सीटी बजे कि तुरंत बंद कर देना है। आटा निकाला है मैंने थाली में, नमक हल्का सा डाला है, पानी डाल करके आटा गूँथ रही हूँ और रोटी <laughs> चपाती बनाने वाली हूँ। बस इसका आटा तो मैं बहुत बार बता चुकी हूँ। बस हल्का सा इस तरीके से लास्ट में जब पूरा आटा गूँथ लेते हैं तो हल्का सा परात में मैं मल लेती हूँ तो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, क्योंकि तुरंत तुरंत बनाना होता है सुबह के समय में जब मतलब टिफ़िन बनाना है ना तो बस जल्दी जल्दी ही रहती है। रेस्ट के लिए ज़्यादा देर रखने का भी कुछ टाइम नहीं मिलता है। और सूखा आटा निकाल दिया, एक सीटी ये जो बजी और तुरंत ही इंडक्शन ऑफ, या फिर गैस में आप रखते हैं तो ऑफ। और इसको तुरंत सीटी खोल लें, जैसे आधी विसल निकाल लो, आधी स्टीम में भी रहा। और उसके बाद जैसे कुकर खोला, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला और इसे आप सर्व करो या फिर टिफ़िन में पैक करो। मतलब ये लंच बॉक्स के लिए बहुत ही इजी, टेस्टी, हेल्दी और क्विक रेसिपी है। तो इसे मैंने हांडी में पलट दिया है, यानी सब्जी और आटा तैयार है।
कुकर में मैंने चावल धुल के रखे हैं। ये कुकर मैंने जब दाल खाली किया तो तुरंत कुकर धुल लिया है। ये वही वाला कुकर है, बटरफ्लाई का कुकर है, तीन लीटर का कुकर है और दो कुकर का सेट है। लिड एक ही है। तीन हज़ार का कुकर था ये जो मैंने लिया था, शायद छः सात महीने हो गए हैं। रेगुलर यूज़ कर रही हूँ मैं। बहुत से व्यूवर्स बोलते हैं इसका रिव्यू दे, इसलिए मैंने आज रिपीट किया है। कुछ न्यू व्यूवर्स चाहते हैं। चावल में हमेशा की तरह मैंने पानी, नमक और तेल डाल के रखा है। ये तीन मसालों के पैकेट आप देख रहे हैं, कल ही आए थे मार्केट से। भुसावल में एक शॉप है साईं जीवन करके। बात सिर्फ दुकान की बताने की नहीं है, अक्सर व्यूवर्स पूछते हैं कि आप मसाले कौन से यूज़ करते हैं, बनाते हैं क्या घर में। हल्दी, धनिया, मिर्चा मैंने नहीं घर में कभी पीसा, क्योंकि छोटी फैमिली है, कम ही इस्तेमाल होते हैं, बहुत दिन चलता है, एक चम्मच आधा चम्मच ऐसे तो मसाले यूज़ होते हैं। और ये जो शॉप है खासकर जहाँ से हम लेते हैं भुसावल में, श्री गुरु कृपा, ये मसाले की ही शॉप है। मतलब एक बड़ी सी शॉप है, मेन मार्केट है भुसावल की, वहाँ पर सिर्फ मसाले मिलते हैं, गरम मसाले और दुनिया भर के मसाले, गोड़ा मसाला, काला मसाला, पाव भाजी मसाला, सांभर मसाला, उनके खुद के ही प्रोडक्ट्स होते हैं। उनकी जो शॉप दिख रही है ये श्री गुरु कृपा, इनके यहाँ मसाले का ही बिजनेस होता है, थोक में होता है और इनके खुद के ही ये पैकेट होते हैं। मुझे तो लगता है सभी लोग उनके यहाँ से ही शॉप वाले भी लेते हैं। तो मैं ऐसे पैकेट मंगा के इन तीन डब्बों में भर के रखती हूँ और जो मसालदानी है वो रेगुलर यूज़ होने वाली डेली, तो इसमें से निकाल करके चम्मच से भर लेती हूँ मैं और मसालदानी का यूज़ होता है। और ये अलमारी में रखे रहते हैं। एक एक किलो के डब्बे हैं और लेकिन पैकेट आधा आधा किलो के ही आते हैं हर बार। और ये एवरेस्ट का है आमचूर पाउडर, ड्राई मैंगो पाउडर। तो बस इस पैकेट को भी रिफ़िल करके मैं एक छोटी सी डब्बी है टपर वेयर की, इसमें भर के रख लेती हूँ। इसमें लिड है, कटोरी जैसा शेप है, थोड़ी सी है, बस डायरेक्ट यूज़ हो जाती है मुझे रेसिपीज़ में, बस इस तरह भर के रखती हूँ मैं। और मसाले की जो शॉप मेन मार्केट में है, यानी मार्केट में हम लोग का आना जाना होता ही रहता है, हस्बैंड मेरे जाते ही रहते हैं, इसीलिए मैं वो छोटे पैकेट मंगवाती हूँ आधा आधा किलो के, कि फ़्रेश मिल जाता है। जब उनकी पैकिंग, उनके यहाँ डेली मसाले पिसने चक्की है उनके यहाँ बड़ी भारी, और उसमें फिर पैकिंग होती है उनके शॉप की, तो जब ताज़े मसाले मिल रहे हैं तो हम पहले से क्यों साल साल भर के लिए स्टॉक करके रखें, इसलिए मैं नहीं मंगवाती हूँ कि बड़े बड़े पैकेट मंगा लिया। यही तो होता है, जब ज़रूरत है आ गया ऐसे महीने डेढ़ महीने में मार्केट गए, ख़त्म होने के पहले ही मैं लिस्ट में लिख लेती हूँ, इसीलिए थोड़ा थोड़ा डब्बों में भरा रहा कि पहले से बोल दिया, और डब्बे खाली हुए कि धुल लिए, साफ़ कर लिए, पैकेट रिफ़िल कर लिए, इस तरीके से बीच बीच में मैं करती रहती हूँ याद से। और अब मैं रोटियाँ बनाने शुरू कर रही हूँ। मेरी गैस बहुत अच्छी जल रही है, देखो अब रोटियाँ भी फूल रही है। मैंने वो जो ब्रश है ना, बहुत यूज़फुल है। चाय की छन्नी मुझे दिखाना था, नहीं दिखा पाई मैं, मतलब जल्दी जल्दी बर्तन धुले मैंने। चाय की छन्नी कितनी गंदी भी हो तुरंत साफ़ हो जाती है। वैसे जो मतलब यूज़ करती हूँ मैं वो एकदम साफ़ है, लेकिन अब होता है ना कुछ चीज़ें रखी हुई होती हैं, एक छन्नी रखी हुई थी और हम जैसे बाहर जाते हैं अपने घर यूपी में तो ट्रेन का जो टाइमिंग होता है, अचानक से अच्छा जाना है तो मुझे लग रहा है एक बार मैं बांदा में ही थी और मेरे हस्बैंड यहाँ से घर गए होंगे तो जाते समय चाय की छन्नी, छाना चाय और छोड़ के चले गए होंगे ना सिंक में तो अब वापस आए पंद्रह दिन बाद तो वो चाय की छन्नी में चाय चिपक लगी थी, सूख गई थी। अब वो भैया आज निकले ना कल निकले, वो साफ़ ही ना हुई, वो वैसे ही रखी हुई थी। और उस छन्नी को मेरी फ्रेंड ने बताया कि उसने अपनी छन्नी साफ़ की है उस ब्रश से, लोहे वाले ब्रश से, जिससे मैंने कल वो क्लीनिंग वाला वीडियो शेयर किया था। मैंने वो छन्नी साफ़ करी भैया, पूरा कालापन निकल गया, इतनी मस्त वो ब्रश है। मैं दिखाऊँगी किसी दिन छन्नी <laughs> का हाल। और यहाँ रोटियाँ बन गई हैं और चावल का कुकर खोला मैंने, एकदम बिखरा बिखरा खिला खिला चावल बना है। और इसको मैं इस डब्बे में रख रही हूँ, स्टील के डब्बे में। थोड़ा मैंने ज़्यादा सा बनाया है कि बच्चों को भूख लगे तो शाम में भी कुछ खा सके, फ्राइड राइस बना दूँगी मैं, इसलिए थोड़ा ज़्यादा चावल रखा है मैंने दोपहर के बाद के लिए भी। और इसे डब्बे में रख दिया है और बर्तन धुले हैं, क्योंकि मुझे ना सुबह के समय लगा करता है रसोई जितनी जल्दी यहाँ से काम ख़त्म हो तो और भी दूसरे काम करने के लिए फिर टाइम मिलता है, वरना फिर पूरा टाइम लगे रहना पड़ जाता है। और ये रसोई साफ़ कर ली है मैंने और खाना लगा रही हूँ मैं, मतलब हस्बैंड की थाली, क्योंकि टाइम तुरंत होता है ना, सुबह का समय नौ बजे निकलना है तो मतलब फटाफट से सब करना होता है। तो लंच, अभी इनका लंच ब्रेकफास्ट यही होता है, फिर टिफ़िन में लेके जाते हैं वो, उनको लंच समझो तो उनका ब्रेकफास्ट यही सब्जी रोटी चावल और दही प्लेन। तो दही में ना तो चीनी नमक कुछ नहीं लेते हैं, वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं वो। तो मैंने उनका टिफ़िन भी पैक किया, थाली दिया और वो अपना फटाफट से खा करके निकलेंगे। सुबह मैं पहले काम उनका ही करती हूँ जिससे कि उनको लेट भी ना हो। और बस इनका पैकिंग हो गया, उनका बड़ा बैग है ऑफिस वाला। और हस्बैंड खा करके टिफ़िन लेके चले गए हैं, लेकिन अभी बच्चों का जैसे आज मन नहीं है कि Turai की सब्ज़ी और मूंग की दाल सुबह सुबह खाएं वो, तो मैं निकाला है, मैंने निकाला है फ्रीज़र से ये स्वीट कॉर्न। ये स्वीट कॉर्न दो साल पहले के हैं, मैंने वीडियो भी बनाया था, खूब सारे कॉर्न साफ़ करके रखे थे, स्टोर करके रखे थे, और आज ये लास्ट है, आज ये एंड है। दो साल पहले वाले स्वीट कॉर्न का आज खात्मा हो चुका है, समाप्ति है, आज इतने ही बचे हैं और इन्हें मैंने बॉईल करने रखा है। आज मैं बताऊंगी कि स्वीट कॉर्न मैंने किस तरीके से स्टोर किए थे कि फ्रीज़र में दो साल से रखे हैं, किसी तरह की कोई स्मेल, गंदगी कुछ भी नहीं। इवन जो अभी है उनसे बेहतर ही होंगे, ख़राब तो बिल्कुल नहीं होंगे, गारंटेड। तो ये देखो बॉयल हो गए हैं, बहुत जल्दी बॉयल होता है स्वीट कॉर्न। और बस इसको मैंने छन्नी से छान करके पानी निकाल दिया है और सारे स्वीट कॉर्न मैंने डोंगे में ले लिया है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे और ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर एक छोटी चम्मच जितना डाला है, क्योंकि ये तो टेस्ट की बात है, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और चाट मसाला एक छोटी चम्मच जितना डाला है, थोड़ा सा जैसे चाट वाला फ्लेवर। और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर डाला है और लेमन जूस डाला है, हाफ लेमन।
बस अब क्या है, एक बड़ा चम्मच भर के बटर डाल लेंगे। बटर यहाँ पर कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, जैसे ये दो बाउल बनने वाला है ना स्वीट cornchat, तो हमने इसीलिए एक बड़ी चम्मच फुल बटर लिया है। हल्के गरम है ये कॉर्न, हमेशा याद रखें गरम ही रहने दें। जैसे ही मैंने छन्नी से छाना, पानी हटाया और तुरंत बाउल में लिया और सारी चीज़ें मिक्स कर दी। गरम गरम बहुत अच्छे लगते हैं। और ये पिज़्ज़ा सॉस है, पिज़्ज़ा पास्ता सॉस, तो ये डाल देंगे एक चम्मच। ये टेस्ट की बात है, आप पसंद करते हैं तो डालें, अगर पसंद नहीं करते हैं तो ना डालें। आप नॉर्मल सिर्फ नमक, काली मिर्च और बटर डाल करके भी खाते हैं तो भी बहुत अच्छा लगता है। अब सबको डाल करके मिक्स कर दिया है और ये हमारी स्वीट cornchat तैयार हो गई। दो बाउल ही बना है। एक्चुअली शुभी और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, शुभम को कोई ख़ास पसंद नहीं है, उसने ही बोला कि उसे नहीं खाना है, वो ब्रेड बटर खाना चाहता है। दूध में मैंने चीनी डाली है, ये दूध करीब आधा कप है और इसमें हमने एक चम्मच डाला है कॉफ़ी पाउडर। चीनी घुल जाए इसलिए दूध गर्म किया और कॉफ़ी पाउडर गर्म दूध में अच्छे से मिक्स हो जाती है। अब इसे खूब अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब फिर से हमने एक चम्मच कॉफ़ी डाली है, डाल करके उसे ब्लेंड कर लेंगे तो ये बहुत अच्छे से पूरी कॉफ़ी मिक्स हो जाएगी। बनानी है मुझे कोल्ड कॉफ़ी, बच्चों को जैसे दूध पीने का मन है तो कॉफ़ी फ्लेवर में पीना चेंज के लिए। तो यहाँ पर अब मैंने ठंडा दूध डाला है। दूध एकदम नॉर्मल सा हो गया है, ठंडा सा नहीं देना चाह रही थी, एकदम से फ्रिज से निकाला हुआ, तो ये नॉर्मल हो गया है। और इसे इस तरीके से मैंने शेक किया है तो कोल्ड कॉफ़ी तैयार हो गई है। शुभम का मन है कि ब्रेड बटर चाहिए और कॉफ़ी के ऊपर थोड़ा सा मैंने कॉफ़ी डस्ट कर दी है सभी मग्स में। ब्रेड निकाले हैं, ब्रेड स्लाइस और बटर लगा रही हूँ। कभी-कभी होता है ना बच्चों को चेंज चाहिए थोड़ा सा टेस्ट में, और शुभम को ना तो सब्जी रोटी खाने का मन हो रहा था और स्वीट कॉर्न वो पसंद नहीं करता है चाट खाना, स्वीट cornchat मैं और शुभी शौक से खाते हैं। तो बटर स्प्रेड किया है, प्लेन सॉफ्ट ब्रेड है, फ्रेश है, और इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर थोड़ा टेस्ट के लिए। कभी-कभी बच्चों को अच्छा लगता है, वैसे तो प्रॉपर जैसे ब्रेकफास्ट बनना होता है घर में, सब चार लोग हैं तो फिर वही खा लेना होता है। जब कोई एक बच्चा बचा है जिसको ये चीज़ नहीं खानी है तो फिर अब क्या करें, अलग से तो कुछ नहीं बनेगा। तो इस तरीके से बीच में से कट करके ब्रेड स्लाइस तैयार। शुभी ने भी एक ब्रेड स्लाइस ली है, शुभी को, शुभम को मैंने दो दिए हैं और मैंने भी एक लिया है। और इस तरीके से हम लोगों का नाश्ता हो जाएगा। खाना बना रखा है, हम लोग खाएँगे साथ में तीनों लोग। और खाना जैसे कि दाल है, सब्जी है, चावल है, ये हम माइक्रोवेव में गर्म कर लेते हैं। और अब तो मैं रोटियां भी रख देती हूँ माइक्रोवेव में, तो वो भी गर्म हो जाती हैं। हमारी जो ट्रे है माइक्रोसेफ, तो उसमें जैसे बाउल में चावल रखा और एक बाउल में सब्ज़ी रखी और रोटियाँ ऐसे फोल्ड करके घी लगी रख दो, एकदम मस्त गर्म हो जाती हैं। तो फिर प्लेटिंग हो जाती है, हम खाना तुरंत तुरंत उसी समय ही हम लोगों का खाना भी हो जाता है। अब यही रहता है, अगर अभी रसोई साफ़ नहीं करो, उनका बना सुबह नौ बजे, अब बारह बजे हम लोग खाएँगे तो तीन घंटे के लिए ना रसोई उसी तरह पड़ी रह जाती है। और हॉल में है मतलब हमारा किचन तो अच्छा नहीं लगता है खुद को, और खुद बंधे भी रहो और वो देख के भी उलझन होती है ना, काम से फ्री नहीं हो पाती हूँ मैं। और बच्चे बड़े हो गए हैं तो समझते भी हैं इन चीज़ों को, और गर्म करने की चॉइस है हमारे पास माइक्रोवेव में, तो हमें भी कोई दिक्कत नहीं होती। और स्वीट cornchat बहुत ही टेस्टी है, हेल्दी है, क्विक है, और मैं बताऊंगी कि ये किस तरीके से स्टोर करोगे आपकी, आपके घर में भी फ्रीज़र में कॉर्न हमेशा अवेलेबल होंगे। स्वीट कॉर्न बहुत सारी रेसिपीज़ में भी हम लोग को थोड़ा-थोड़ा चाहिए होता है, ऑफ सीज़न में नहीं मिलता या बड़े शहरों में मिलता भी है, लेकिन आप घर पे बना के रखते हो तो उसकी बात ही अलग है। जिस तरीके से मैंने हरी मटर स्टोर करी थी ना, फेबररी में रखी थी, देखो अभी तक वो वैसे के वैसे फ्रीज़र में रखे हैं, ठीक वैसा ही होगा और मैं आज आपको वही दिखाने वाली हूँ। तो आइए देखते हैं कि मैंने किस तरीके से स्वीट कॉर्न को स्टोर करके रखा है। ये स्वीट कॉर्न है जो कि टू के जी हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बड़े बड़े मोटे मोटे हैवी हैवी यहाँ भुसावल में ना किलो के हिसाब से मिलते हैं। ये स्वीट कॉर्न है, भुट्टा नहीं है। भुट्टा जो यूपी में आता है हार्ड वाला या सॉफ्ट वाला वो नहीं है। ये स्वीट कॉर्न की एक अलग क्वालिटी होती है भुट्टे में। ये पूना की तरफ से आते हैं, ऐसा यहाँ पे जो लोग बेचते हैं जैसे ना, तो वो लोग ऐसे बोलते हैं ठेले वाले कि पुनेरी भुट्टे होते हैं, ये पूना के दूधिया एकदम स्वीट कॉर्न जो कि आप मॉल वगैरह में देखते हैं। इसके इस तरीके से छिलका निकाल करके दो दो टुकड़े कर लो और एक ऐसी लाइन पकड़ो, जैसे कि ये नाइफ से आप इस तरीके से एक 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 करके जैसे नहीं मोतियों जैसा निकाल लो, ऐसे उसको प्लग कर लो। दो निकल गए यानी एक लाइन क्लियर हो गई, फिर आप अंगूठे से इस तरीके से प्रेस करो, फोल्ड करो, वो पूरी की पूरी लाइन बाहर आ जाती है। ये बहुत ही आसान सा तरीका है, बहुत इजी वे है। ये पांच भुट्टे तुरंत साफ़ हो जाते हैं और अगर आपको टाइम ना हो तो बच्चों को दे दीजिए, तो वो खेल समझ के पूरा का पूरे दाने निकाल डालेंगे, टाइम पास जैसा बिल्कुल। और ये देखो पूरी खाली हो गई, यानी एक भुट्टे के दो टुकड़े करने से छोटा-छोटा साइज़ हो जाता है। फिर हम उसको इजीली अंगूठे से इस तरीके से मोड़ते हैं, यानी कि कोई चीज़ मोड़ी जाती है उस तरीके से आप एक एक लाइन को पूरा फोल्ड करते जाओ। और लाइन बनाने के लिए आप बीच में से दो लाइन को इस तरीके से नाइफ से प्लक कर लो दाने, बस फिर क्या है पूरी लाइन क्लियर हो गई। और फिर आप इस तरीके से अंगूठे से उनको निकालते जाओ। तो पूरे पांच जो भुट्टे हैं ये सारे के सारे दाने निकाल लिए। और इसी तरीके से पिछले बार मैंने करीब दस भुट्टे रखे थे, ये पांच हैं तो वो शायद दस इससे दुगने रहे होंगे, तभी वो दो साल तक चले, मतलब दो साल काफ़ी होता है ना, इसीलिए चले। तो ये देखो इतने सारे हो गए ना। तो इनको आप ये जो है दाने बिना धुले, बिना उबाले, जैसे हरी मटर बहुत से लोग बॉईल करके रखते हैं या धो के रखते हैं, नहीं, मैंने मटर में भी बोला था ना हमें इसे धुलना है ना हमें इसे बॉईल करना है। ठीक इसी तरीके के दाने बस चेक कर लो कोई डैमेज ना हो, कोई टूटा फटा जैसे नाइफ से या आपके हाथ से कोई फट ना गया हो जिसका दूध बाहर आ गया हो, इस तरीके के कोई दाने ना हो, डैमेज दाने ना हो, सारे क्लियर हो, कोई गंदी स्मेल वाले ना हो, बारिश के सीज़न है कहीं आगे से ख़राब सा हो या उसमें मिक्स हो जाए, नहीं, एकदम अच्छे साफ दाने। और आप पैकेट में डालो और इस तरीके से फोल्ड करके स्टेपलर से पिन कर लो। इससे ख़ास बात ये है कि इस तरीके से रखने से स्पेस कम लेते हैं। हरी मटर मैंने इसी तरीके से पैकेट बना के रखी है और उससे ये भी फ़ायदा होता है, चार पैकेट आपके सेफ पैक रखे रहेंगे, जो आपको ज़रूरत है उस पैक को आप निकालो, यूज़ करते रहो चार छः दस बार जितनी भी ज़रूरत है। या फिर इस तरीके से ज़िप पाउच आते हैं, आप उनमें भी भर सकते हैं। तो ये देखो ज़िप पाउच में भर रही हूँ क्योंकि जो मैंने सील कर दिया स्टेपलर वाला जो पैकेट है वो तो पैक रखा रहेगा और ये जो ज़िप पाउच वाले हैं ये निकाल करके यूज़ कर सकते हैं। और अभी मुझे और मंगवाने हैं स्टोर करने के लिए, ये तो मैंने इसलिए अर्जेंट में पैकिंग करी कि बहुत से व्यूवर्स को मतलब ये चाहिए था कि किस तरीके से स्वीट कॉर्न स्टोर करते हैं। हो सकता है उनके शहरों में अभी मिल रहा हो, लगातार कमेंट आ रहे हैं कि मैम बताएँ। तो ये देखिए लास्ट ईयर रखे हुए थे मेरे पास, इसीलिए मैं शेयर नहीं कर पाई थी, व्यूवर्स पूछते रह गए और फिर सीज़न निकल गया। तो इस तरीके से ये देखो फ्रीज़र में रख करके स्पेस कम लेते हैं। जो मैंने बिफोर लास्ट ईयर किया था ना, तो मैंने एक बड़ा सा डब्बा है प्लास्टिक का, उसमें भर के रखे थे, तो काफ़ी थे वो, इस तरीके से पूरा भर के रख दिया था। लेकिन बाद में मैंने नोटिस किया कि प्लास्टिक में रखा ना तो ये जगह कम लेते हैं, स्पेस कम लेंगे। फ्रीज़र तो इतना ही है, दुनिया भर का सामान रखना है <laughs> तो क्या करें, तो पैकेट ज़्यादा सही है। जिप पाउच ले लो, या अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप पैकेट नॉर्मल लो और उनको स्टेपल कर लो और भूल जाओ कि रखे हैं, जब ज़रूरत है तब उनको निकालो। और जब भी निकालो जितनी ज़रूरत है उतना यूज़ करो, उसके बाद उन्हें पैकेट उसी तरीके से उसी समय वापस फ्रीज़र में पहुँचा दो, बाहर मत रखो। बाहर रखेंगे ना तो जो उसमें आइस आती है वो पूरी घुल जाएगी, फिर ख़राब हो जाएगा और स्मेल आएगी। फ्रीज़र में ही रखें, फ्रिज में ना रखें और हमेशा मतलब उसमें ही रखें, बाहर बिल्कुल भी ना रखें। जैसी हरी मटर के लिए है वही चीज़ बस आपको ख़याल रखनी है, बिल्कुल भी स्मेल नहीं होगी और ख़राब भी नहीं होगा। और दोपहर में जो खाना बनाया था वो तो आपके साथ शेयर ही किया था, हस्बैंड खा के गए, हम लोगों का नाश्ता हुआ, फिर हम लोगों ने दोपहर में खाना खाया है तीनों ने। दिन तो कैसे बीतते हैं आजकल आप समझ ही सकते हैं, बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस और फिर बच्चों का खाना पीना ये सब चलता रहता है। था मुझे कि शूटिंग मुझे शाम की करनी है, तो यही देखिए यही टाइम है हमारे घर शाम का। हस्बैंड ड्यूटी से आए, फिर उनका पूरा वही सब होता है, कपड़े लत्ते धोना, उनका टिफ़िन धुलना और जो सामान मार्केट से आया है उन्हें धो धा के रखना। तो अनार आए हैं, केले आए हैं और ये आया है हरा धनिया, कोथिम्बीर। महाराष्ट्र में इसको बोलते हैं कोथिम्बीर, इसीलिए बहुत फेमस डिश है kothimbirvadi। मुझे बहुत दिनों से बनानी थी, यकीन मानो दो तीन सालों से मैं रेसिपीज़ बना रही हूँ। ये kothimbirvadi पहली बार चैनल में शेयर कर रही हूँ मैं, इससे पहले मैंने नहीं शेयर की है। और वो आए हैं काकोड़े, छोटे छोटे से आते हैं ना काकोड़े इसी सीज़न में, वो उस रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो मैंने ये धनिया की पत्ती के पूरा बंच था, ये पूरा टोटल बीस रुपए का आया है। बहुत से व्यूअर्स पूछेंगे ना, बहुत बड़ा बंच था, खूब सारा है। ये ढाई सौ ग्राम के से तो ज़्यादा ही लग रहा है मुझे, काफ़ी हैवी है। ढाई सौ ग्राम मेथी तो फिर भी कम होती है। और पूरा <clears throat> साफ़ करके मैंने बारीक काटा है। दूध के पैकेट साफ़ करके भगोने में निकाले हैं, रोज़ जैसे शाम में होता है, दूध गैस पे रखना है और अब तैयारी होगी। अदरक, हरी मिर्ची, लहसुन को इस तरीके से मैंने लिया है। एक टुकड़ा अदरक लिया है, तीन चार हरी मिर्ची ली है और छः सात लहसुन लिया है, क्योंकि महाराष्ट्रियन रेसिपी है तो लहसुन तो बिल्कुल बोलना चाहिए ज़बरदस्त। और इसका इस तरीके से ठेचा बना लिया है और ये पूरा बारीक हरा धनिया धो के साफ़ करके रखा और उसको बारीक काटा बिल्कुल अच्छे से। और ये एक बड़ा कप भर के besan है, एक कप से ज़्यादा ही है समझ लो, बड़ा कप भर के है क्योंकि इस कटोरी में उतना आता है। और हाफ कप हमने लिया है चावल का आटा, चावल का आटा और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल, आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, इससे कलर सुंदर सा आता है, थोड़ा और चटपटा बनेगा। और हींग डाली है थोड़ी सी, नमक स्वाद के अनुसार डालना है। बस अब सभी चीज़ों के ऊपर डालना है हमको ये जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट बनाया है। और डालना है तीन चम्मच करीब तेल, ऑयल डाला है हमने, कुकिंग ऑयल। अब सबको मिक्स कर लेंगे। जो धनिया पत्ता हमने धुला था उसको सूखा भी लिया था मैंने, ऐसे झड़क झड़क के, ऐसे जड़ जैसे होते हैं तो उसको झटको तो पूरा पानी निकल जाता है ना, तो पूरा झटक दिया था। उसके बाद ऐसे नैपकिन में ऐसे ऐसे फैला के रखा था, लेकिन हल्का सा भी मॉइस्चर रहता है, इतना बारीक काटा है मैंने नाइफ से ना, तो इसलिए पहले मिक्स करके देख लें कि कितना मॉइस्चर इसमें है, कितना अभी ज़रूरत है, तो उसके हिसाब से पानी के छींटे लगाए, चार पाँच चम्मच पानी गया होगा शायद। और इस तरीके का एकदम अच्छा सा डो तैयार हो गया है। थोड़ा सा तेल हाथों में लगा लेंगे या फिर थाली में साइड में रख लो हथेली में, और इसको आपको छोटे-छोटे से बॉल्स बनाने हैं।
तो ये बॉल्स बन जाएंगी। हम लोग बनाने वाले हैं kothimbirvadi, तो क्यों ना वड़े की शेप में बनाएं वड़ी। तो बस इस तरीके से राउंड शेप कर लें, उसको हल्का सा फ्लैट कर लें टिक्की जैसा, और इसके बाद सेंटर में उसको होल बना लें उंगली से। ये होल बन गया और बन गए हैं kothimbirvadi। वड़ियों को इस तरीके से प्लेट में रखते जाएं, चाहे आप थाली में ऐसे फ्लैट करके ऐसे उंगली बना लो। तो ये बन गए ना वड़े की शेप में एकदम मेदू वड़ा जैसा kothimbirvadi। बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा, और बहुत हेल्दी भी, क्योंकि बेसन, चने, चने का आटे है और चावल है और कुछ भी नहीं। अब स्टीमर रखेंगे और स्टीमर को इस तरीके से जो इसे ग्रीस कर लेंगे जिससे ये चिपकेगा नहीं, और थोड़ी थोड़ी दूर में इसको रखेंगे सारी की सारी वड़ियाँ। आप चाहे तो उस तरीके से भी कर सकते हैं, जैसे पूरा आटे का रोल बना लो और स्टीमर में रख दो, जब स्टीम्ड हो जाए फिर आप उसे नाइफ से कट कर लो। जैसा कि मैंने एक बार क्या बनाया था, गुजराती एक डिश थी ना, <laughs> याद नहीं आ रहा है, कुछ तो भी बनाया था। उस बट्टी के लिए भी ऐसे रखते हैं महाराष्ट्रियन, जो बट्टी बनती है बाफला बट्टी, उसके लिए भी मैंने ऐसे रोल सिलेंडर बनाए थे और सिलेंडर स्टीम किया था ना। लेकिन इस तरीके से करने में शेप बड़ा सुंदर लगेगा। और इस तरीके से स्टीमर में रख करके पंद्रह मिनट के लिए इसको स्टीम में रखेंगे। पंद्रह मिनट तक इसका कुछ काम नहीं है। और आ, मतलब मैंने यहाँ पर धुलाई अभियान भी शुरू कर दिया <laughs> बगल में खड़े होकर, और दूध भी बॉयल हो रहा है, उसे भी नज़र हटी दुर्घटना घटी से बचाना था। दूध बॉयल हो गया और ये मैंने जाली ढक दी, तो यहाँ से फ्री हो गई क्योंकि दूध के पास। और बाहर इस तरीके का प्यारा सा नज़ारा है। शाम के बाद ये वाला जो सीज मौसम है इसमें बहुत सुंदर लगता है। दोपहर भर धूप निकली रहती है, कहीं कुछ बारिश वारिश का आता पता नहीं है भुसौल में। एक दिन हो गई थी गलती से और उसके बाद फिर वही हाल है। और बस पंद्रह मिनट बाद इसे खोल कर देखेंगे स्टीमर को, आप देखेंगे कि उनका साइज़ थोड़ा सा बड़ा सा हो जाता है, फूल जाती है स्टीम होने से, जो चने का आटा है या चावल है। और आप चेक भी कर सकते हो, समझ में आता है कि हाँ ये पक गई हैं। और हल्की सी गरम गरम है, मैं जल्दी जल्दी निकाल के इनको प्लेट में रख रही हूँ ताकि ये ठंडे से हो जाएं। और ठंडा करने के बाद इन्हें हम लोग अच्छे से फ्राई कर सकते हैं। आप इन वड़ियों को यानी kothimbirvadi को शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं डीप फ्राई कर रही हूँ। और ये इतने बढ़िया फ्राई हुए कि ज़रा भी ऑयल सोक नहीं किया। जितना कढ़ाई में तेल था वो तो पूरा था ही, जैसे छन्नी से निकाल के हम लोग प्लेट में निकालते हैं तो प्लेट में छप जाता है ना तेल, तो समझ में आता है। या फिर जब हम लोग खा रहे होते हैं ऑयली चीज़ें जैसे डीप फ्राइड चीज़ें, तो हम लोगों को स्वाद भी आती है, हाथों में तेल लगता है या उन चीज़ों में तेल नज़र आता है। ये एकदम ड्राई बने थे, इतने क्रंची बने हैं बाहर से कि मैं बता नहीं सकती, बहुत ही बढ़िया। मतलब मेरी फैमिली में सबको बहुत पसंद आया, निहायत।
टेस्टी डिश है। हस्बैंड ने तो ये तक बोला कि कभी कोई मेहमान घर में आए मीनू तो प्याज के पकौड़े से ज़्यादा अच्छा है ये। तो मैंने तुरंत बोला तो धनिया भी तो इतनी सारी होनी चाहिए ना, <laughs> जब मेहमान आए तो घर में धनिया इतनी सारी रखी हो तब तो बनाई जाए kothimbirvadi। वाकई में कमाल का टेस्ट है। एक बार जो भी बनाएगा उसकी फैमिली में डिमांड तो होनी ही होनी है दूसरी बार। हम महाराष्ट्र में 20 साल से रह रहे हैं पर पहली बार हमने बनाया है। हमने सुना था कि kothimbirvadi बनती हैं, इस तरह से बनती हैं। मेरी फ्रेंड्स ने मुझे बताया रेसिपी कि ऐसे बनाना अभिलाषा, ऐसे बनती हैं। मैंने कभी बनाया नहीं था। इतना धनिया आता ही नहीं है, ज़रा सा तो आता है, और जो आता है वो हफ्तों चलाना पड़ता है। सच्चाई है ये। जितना भी आया सपोज ये इतना भी आता है तो हम तो यही सोचते हैं ना कि अब 8 दिन की फुर्सत, हर चीज़ में तो धनिया चाहिए होती है। ये वाला जो धनिया आया है, ये बैच, ये स्पेशली kothimbirvadi के लिए आया था, इसीलिए इसका हमने यूज़ किया। हमेशा सब्जियों के साथ जो धनिया आता है वो साइड बाय साइड चलता है। वो रखा हुआ है फ्रिज में जो मैं यूज़ करती हूँ डब्बे में, लेकिन ये स्पेशली इसीलिए आया था। मैंने बोला था कि मुझे kothimbirvadi बनानी है, आपको अच्छा धनिया दिखे तो थोड़ी ज़्यादा सी धनिया लेकर आइएगा, और वो लेकर के आए और मैंने बनाया। उनको बहुत ज़्यादा पसंद आया, बहुत तारीफ़ करी उन्होंने। शायद बाहर में अब पता चल जाती, कई बार पोल खुल जाती, कह रहे हैं इसका टेस्ट तो ऐसा लग रहा है, नाम नहीं याद आ रहा, हमने कुछ खाया है कभी। <laughs> तो जो भी कह रही मतलब आपने बाहर कुछ खाया होगा, तो कह रहे हैं कि हाँ कुछ तो खाया था बड़ी जैसा। <laughs> तो पता चला महाराष्ट्रियन डिश ना मेरे बच्चों को भी पसंद आने लग गई है। शुभी ने तो खूब तारीफ़ कर करके गर्दन हिलाती है वो यूँ यूँ करके, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत टेस्टी लग रहा है, बहुत क्रिस्पी है, बहुत अच्छा टेस्ट लग रहा है, आप मम्मी इसको दोबारा बनाना। तो बच्चे भी ना यहाँ रहते रहते यहाँ का टेस्ट उन लोगों को भा गया है। तो मुझे लगता है कि लोग ऐसा कहा करते ना, हमारे बच्चे तो इतने सालों से यहाँ रह रहे हैं, उनको यहीं अच्छा लगता है। तो मुझे लग रहा है इन दोनों को भी यही अच्छा लगता है, महाराष्ट्रियन खान पान बहुत पसंद आ रहा है इन लोगों को। तो प्लीज़ आप लोग भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको ये व्लॉग कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। Thank.